पहले साल जो है बच्चा काफ़ी सारे माइलस्टोन अचीव करता है, जैसे कि roll over, crawling, sitting ups and walking. बच्चा यूजुअली जो है 10 से 12 महीने का जब होता है तो वॉकिंग स्टार्ट कर देता है। बट अगर किसी का बेबी जो है वो 14 मंथ्स का भी हो गया है, लेकिन अभी तक जो है उसने वॉकिंग वगैरह स्टार्ट नहीं करी है, तो ऑब्वियसली कोई भी पेरेंट्स है वो वरी हो सकते हैं। तो आपको क्या याद रखना है कि जो हर एक बेबी होता है, ईच बेबी इज़ डिफरेंट, और जो बच्चे हैं वो जो है सारी चीज़ें जो है अपने माइलस्टोन जो है वो अलग अलग एक डिफरेंट एज में ही अचीव करते हैं। तो should you worry if your baby is not walking, यानी अगर आपका बच्चा जो है वॉक नहीं कर रहा है तो क्या आपको जो है वरी होना चाहिए? तो डियर पेरेंट्स, अगर 14 मंथ्स तक भी आपके बच्चे ने वॉकिंग स्टार्ट नहीं करी है लेकिन वो अपने बाकी के माइलस्टोन अचीव कर रहा है, जैसे कि खुद से खड़े होना, बाउंसिंग अप एंड डाउन, और मोटर स्किल्स अगर जो है उसकी सारी इंप्रूव हो रखी है, यानी हाथों से सामान उठाना, खुद से खाना, यानी जो फिंगर फूड होते हैं वो भी खुद से होल्ड करके वो खाता है, उसकी मोटर स्किल्स अगर वो अचीव कर रहा है तो ये सारे साइंस हैं कि आपका जो बेबी है उसकी मोटर स्किल जो है वो डेवलप हो रही हैं और जल्दी ही जो है you will witness their first step. तो किस मंथ में आपको वरी होना चाहिए अगर आपके बच्चे ने वॉकिंग स्टार्ट नहीं की है तो? तो फ्रेंड्स, अगर आपका बच्चा जो है 18 मंथ्स का हो गया है लेकिन अभी तक उसने जो है वॉकिंग स्टार्ट नहीं करी है, तो आप जो है बच्चे के पीडियाट्रिशियन से बात करें, बच्चे के डॉक्टर से आप बात करें। यूजुअली किस केस में जो है बच्चा वॉकिंग करना लेट स्टार्ट करता है? तो फर्स्ट इज़ अगर आपका बच्चा जो है वो प्री मेच्योर है तो आपका बच्चा जो है वॉकिंग जो है लेट शुरू कर सकता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, मान लीजिए आपका बच्चा जो है अगर थ्री मंथ्स पहले हो गया था, मान लीजिए अगर उसने नाइन मंथ्स के लास्ट में होना था लेकिन वो सेवन मंथ के स्टार्टिंग में हो गया है, तो आप जो है उसकी एज को एडजस्ट करें base on the original due date. उतना ही जो है बच्चा मे भी डिले कर सकता है वॉकिंग में। यानी यानी कि अगर आपका बच्चा मान लीजिए एट मंथ में हुआ था, वो एक मंथ पहले हो गया था, तो आपका बच्चा अभी एटीन मंथ्स का हो गया लेकिन अभी भी वॉकिंग स्टार्ट नहीं की उसने, तो आप एक मंथ और वेट कर सकते हैं क्योंकि आपका बच्चा जो था प्री मेच्योर था तो मे बी वो उतना टाइम और एक्स्ट्रा ले। लेकिन अगर उसके बाद भी वो वॉकिंग स्टार्ट नहीं कर रहा है तो आपको उसके डॉक्टर से मिलना है। सेकेंड थिंग इज़, अगर आप जो है walker का यूज़ कर रहे हैं तो भी हो सकता है कि आपका बच्चा जो है देर से चलना स्टार्ट करे, क्योंकि walker में हमारी दूसरी मसल्स यूज़ होती हैं और चलने में हमारी दूसरी मसल्स यूज़ होती हैं। अगर बिना walker के बच्चा चलना शुरू करेगा तो वो और भी जल्दी चलना स्टार्ट कर देगा। तो अगर आप walker का यूज़ कर रहे हैं then stop using walker for the babies. Paediatrician भी यही कहते हैं कि walker जो है बच्चों के लिए यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो गाइज एट द कंक्लूजन कि अगर आपका बच्चा जो है 18 मंथ्स का हो गया है तो आप उसके पीडियाट्रिशियन से मिलें अगर अभी तक उसने चलना स्टार्ट नहीं किया है तो। लेकिन अगर आपका बच्चा जो है अभी छोटा है, 14 मंथ्स का है, 15 मंथ्स का है, then nothing to worry about, आप जो है वेट कर सकते हैं 18 मंथ्स तक। जो मेरी डॉटर है उसने 13 मंथ्स के होने पे वॉकिंग स्टार्ट की थी और वहीं जो मेरा बेटा है उसने 10 मंथ्स में ही वॉकिंग स्टार्ट कर दी थी। तो each baby is different, but अगर एट लास्ट आपका बच्चा 18 महीने का हो गया है फिर भी वॉकिंग नहीं स्टार्ट की तो आप जो है उसके डॉक्टर से मिलें। अगर वीडियो हेल्पफुल रही होगी देन वीडियो को लास्ट में लाइक करके सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरा चैनल। और मेरे चैनल पे आपको और भी काफ़ी सारी वीडियो मिल जाएंगी प्रेगनेंसी, डिलीवरी और चाइल्ड केयर सेफ्टी से related. See you soon with something new. Till then, bye bye.